नमस्कार बिहार 24 के सभी दर्सकों का हार्दी का विनन्दन जंजारपूर और अगल वगल के चार चक्का वहान रखने वाले एवब दो चक्का वहान रखने वालों के लिए यह एक विशियस ख़वर है वहान मालिक इस ख़वर पर ध्यान दें क्योंकि इस ख़वर को सुनेने से चार चक्के वहान मालिकों का पैसा बचेगा उनको सर्विस वर्या मिलेगा जी हां मैं बात कर रहा हूँ सीमा सर्फिस सेंटर एक सीमा सर्फिस सेंटर जो जंजारपुर में खुली है वो अत्याधुनिक मसीन से आपको मन पसंद संतुष्टी देगी मैं उनके प्रोपरेटर से मिला अमरेश कुमार जी है जो बुलाकी अस्थान से दीप जाने वाली सरक में लोखा जाने वाली रेल खंड का जो रेलवे क्रोसिंग है उससे पहले हर्मान चोक के असपास उनका ये सीमा सर्फिस सेंटर खुला है उन्होंने बताया कि हमारे यहां सभी परकार के दो चक्के चार चक्के बाहनों में विविन परकार के अधुनिक मसीन से रिपियर कि आजाता है और खास बात यह है कि चार चक्के के बाहनों के लिए पियरिंग में इन्हें विशे सग्यता हासिल है मारुती महंदरा, हुंडे, टाटा, आदी सभी कमपनियों की गारिया जो सरकों पर दोर रही है उन्हें जो भी खरावियां आती है बाहन मालिक अपने बाहनो को ठीक कराने के लिए दर्भंगा दोरते हैं मुझा परपूर दोर्चे हैं पठना दोरते हैं शमय पैसा दोनों की खपत होती है और परिशानी होती है अमरेश कुमर का दावा है कि हमारे यहां एक बार आएं शमय और पैसा तो बचाएंगे ही आपको बेस्ट सर्फिस संत्ور प्रद काम देंगे आपको सटीस्ट्रICA मिलेगा इसी सटीस्ट्रICA के साथ वासिंग का भी काम करते हैं वासिंग में आज सिर्फ पानी धो करके गारी को साफ कर देना कीचर हटा देना नहीं रह गया है गारी के अंदर धूल कन को निकालना सिलिंग जो होता है वहाँ से गंदगी को निकालना इसके लिए गारी को तुरत ही पूरी तरह से साफ कर देना गारी को सुगंधित बना देना आदी जो भी नई टेक्नोलोजी की मसीने है वो जंजहारपूर में अस्थापित की गई है कंपनी जो भी कंपनी की गारियां है उनको अलग-अलग तरीके से सर्विस देने की बिसे सुबधा ये उपलब करा रहे है इनके प्रोप्राइटर अमरेश कुमार जी है उनसे मेरी बात हुई उनके सब्दों में मैं आपको बताता हूँ वो क्या कहना चाहते हैं आपको और बिविन जगह मैं जाता हूँ मुझे जो परिशानी होती है मैं उचित समझा कि इस चैनल को देख रहे है सभी दर्सकों को उस परिशानी से रूबुरू कराते हुए उस परिशानी को दूर करने के लिए जो सीमा सर्वी सेंटर जंजारपूर में आपके लिए खुली है वहाँ एक बार अवस्य पधा रह से दीप गाउं जाने वाली सरक में लोखा की और जाने वाली रेलवे क्रोसिंग से पहले अवस्थित है तो जी हां मैं कह रहा था सीमा सर्वी सेंटर पर एक वार अवस्थ पदारें और उनके प्रोपरेटर को सुने हमारे संस्थान जो हां बैठें अभी नाम है सीमा सर्विस एस्टेशन ये बेहट बुला की एस्थान से दीप वाले रोड में है लोखा वाली रेलवेल लेंड क्रोसिंग से जस्ट पहले हमारे यहां जो है चार पहिया और दो पहिया खास करके चार पहिया के हरे कंपनी का है जैसे महिंद्रा हुआ मारती सुजुकी हुआ हिंडाई हुआ टाटा का तो सभी गारियों का जो है आदमी उपकरनों से मरमत क्या जाता है डेंटिंग पेंटिंग का का काम क्या जाता है और यहां पर हमारे यहां भूलाई का जो है वासिंग का जो है कुछ अलग स्ट्ड आदिक उपकर्णों से क्या जाता है और विल्ट्रेंड मेकेनिक के माधियम से क्या जाता है बेहट बुलाकी अस्थान जंजहारपूर अनमंडल का जो में रोड है उसमें बेहट ततमा टुल का साइन गोड लगा हुआ है जिसको कहते हैं बेहट बुलाकी अस्थान वहाँ से दीप के तरफ रास्ता जाता है दीप तुलसिया गुम्टी के तरफ का उसी रास्ते में लोखा वाली रेल बेलन कॉसिंग से पहले बजंग बली का मंदीर है सामने रोड के अपोजिट साइट जो है जहां पर सामभब इंटरप्राइज एक हार्डवेर भी है उसे बगल में जो है ये सीमा सर्विस रेस्टेशन करके हमारा नया संस्थान खुला है तो जितने भी दरसक जो आप लोग देख रहे हैं तो आप लोग जिस वर्क के लिए जिस काम के लिए आप लोग दर्भांगा जाते हैं पर ट्रेवल करके जाते हैं और वहाँ पे समय और पैसा यहां से बचत होगा और संतोस्प्रद काम होगा साथिस्ट्री वर्क होगा तो हम लोग यही मेन मोटो है कि जो भी कस्टमर हमारे यहां आए, वो विल सर्टिसफाइड होगे जाए, अंजहारपूर अनुमंडल का जो मेन मुख्य सरक है, उस मुख्य सरक में बेहट मुलाकी अस्थान है, जहां रोड पे ततमा टोल का साइन बोड भी लगा है, वहां से एक ढलाई वाला रोड जो है, आपको पूरव के तरफ मुरता है, जो की बेहट, बेहट से दीप की ओर जाता है, जो तुलसियाग उम्टी होते हुए मधेपूर तक जाती है, तो इसी रोड में लोगहावाली रेलबे लाइन क्रॉसिंग आती है, तो क्रॉसिंग से पहले ही, रोड के अपोजिट साइड जो है, बजंग वली का मंदीर है, वहाँ पर बगल में एक हाडवेर है, सामभावी इंटरपैजिस के, और उससे पहले जो है, यहाँ पर सीमा सर्विस एस्टेशन हमारा संस्थान है, तो आप लोगों से अनुरूध है, बिलकुल एक बार जो है, जो भी चार्चक का, फॉर हो तो एक बार जो है, यहाँ पर आने मनलब मुकाज उर्देहमलों को धन्यवाद.